नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का EducationLife में। मैं राज आप सभी के लाए हूँ जीएस क्लासेस। मेरे प्यारे दोस्तों, आज इस वीडियो में आप पढ़ेंगे हिस्ट्री के सेट-3। यदि आप सेट-3 के प्रश्नों का आंसर दे पाते हैं तो आपके बोर्ड Exam की तैयारी भरपूर हो जाएगी। यदि आप सभी दोस्तों को बोर्ड Exam में अच्छे मार्क्स लाने हैं तो वीडियो के अंत तक बने रहें और प्रत्येक प्रश्न का आंसर मेरे आंसर देने से पहले ही अपने कमेंट बॉक्स में दें। आइए शुरुआत करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, कहता है बम्बई में सर्वप्रथम सूती कपड़ों के मिलों की स्थापना कब हुई? ठीक है, तो आपके पास फोर विकल्प हैं, वीडियो को पॉज कर आंसर देने का प्रयास करें। तो बम्बई में सर्वप्रथम सूती कपड़ों के मिलों की स्थापना ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा अठारह सौ चौवन। मेरे प्यारे दोस्तों, यदि आप चाहते हैं कि बोर्ड Exam में मेरा अच्छा मार्क्स आए तो प्रत्येक प्रश्न का आंसर देने का प्रयास करें अपने वीडियो के कमेंट बॉक्स में, ताकि आप सभी का अभ्यास हो सके। क्वेश्चन टू, काफ़ी मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न कहता है स्पिनिंग जेनी का आविष्कार कब हुआ? ठीक है, तो वीडियो को पॉज कर आंसर देने का प्रयास करें। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 1770, क्योंकि स्पिनिंग जेनी का आविष्कार 1770 ईस्वी में ही हुआ था। मेरे प्यारे दोस्तों, आपसे यही कहना है कि वीडियो को बार बार देखने एवं सुनने का प्रयास करें ताकि आपका अभ्यास हो सके। क्वेश्चन थ्री, काफ़ी मोस्ट बीएम क्वेश्चन है, कहता है पूंजीपति वर्ग के द्वारा किस वर्ग का शोषण हुआ? ठीक है, तो वीडियो को पॉज कर आंसर देने का प्रयास करें। आप जितना ही आंसर देंगे उतना ही आपका अभ्यास होगा। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए श्रमिक वर्ग, क्योंकि पूंजीपति वर्ग के द्वारा ज़्यादातर श्रमिक वर्गों का ही शोषण किया गया। कुछ ऐसे दोस्त हैं जो मेरे आंसर देने से पहले ही आंसर दे रहे हैं, thank you. इस तरह से आप लोग परिश्रम करते हैं। क्वेश्चन फोर, काफ़ी मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, कहता है लंदन में अनिवार्य प्राथमिक शिक्षा कब लागू हुई? ठीक है, तो वीडियो को पॉज कर आंसर देने का प्रयास करें। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 1870, क्योंकि लंदन में अनिवार्य प्राथमिक शिक्षा 1870 में ही लागू हुई थी। क्वेश्चन फाइव, काफ़ी मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, कहता है कौन सा सामाजिक वर्ग बुद्धिजीवी वर्ग के रूप में उभर कर आया? ठीक है, तो वीडियो को पॉज कर आंसर देने का प्रयास करें। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी श्रमिक वर्ग, क्योंकि श्रमिक वर्ग ही सामाजिक वर्ग और बुद्धिजीवी वर्ग के रूप में उभर कर आया। क्वेश्चन सिक्स कहता है अस्थायी कृषि के प्रभाव से कैसा जमाव संभव हुआ? ठीक है, तो वीडियो को पॉज कर अर्थात रोक कर आंसर देने का प्रयास करें। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए संपत्ति, क्योंकि अस्थायी कृषि के प्रभाव से संपत्ति जैसा जमाव ही संभव हुआ। क्वेश्चन सेवन, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, कहता है आधुनिक काल में औद्योगिकीकरण ने किसके स्वरूप को गहन रूप से प्रभावित किया? तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी शहरीकरण, क्योंकि आधुनिक काल में औद्योगिकीकरण ने शहरीकरण स्वरूप को ही गहन रूप से प्रभावित किया। आइए हम सब प्रश्न नंबर एट को देखते हैं। कहता है द्वितीय विश्व युद्ध कब शुरू हुआ? ठीक है, तो वीडियो को पॉज कर आंसर देने का प्रयास करें। तो द्वितीय विश्व युद्ध उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में शुरू हुआ था, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका आंसर। और मैं आपको यह भी बता दूं कि द्वितीय विश्व युद्ध 1945 ईस्वी तक चला। क्वेश्चन नाइन, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है सभी Exam के लिए। कहता है विश्व बाजार का विस्तार आधुनिक काल में किस समय से आरंभ हुआ? ठीक है, तो वीडियो को रोककर आंसर देने का प्रयास करें। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, उन्नीसवीं शताब्दी, क्योंकि विश्व बाजार का विस्तार आधुनिक काल में उन्नीसवीं शताब्दी से ही आरंभ हुआ था। आइए अब हम सब क्वेश्चन नंबर टेन को देखते हैं। कहता है विश्वव्यापी आर्थिक संकट किस वर्ष आरंभ हुआ था? ठीक है, तो वीडियो को पॉज कर आंसर देने का प्रयास करें। आप जितना ही आंसर देंगे उतना ही आपका अभ्यास होगा। तो विश्वव्यापी आर्थिक संकट उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में आरंभ हुआ था। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन इलेवेंथ काफ़ी मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है सभी एग्जाम के लिए। कहता है आर्थिक संकट कोष्ठ में मंदी के कारण यूरोप में कौन सी नई शासन प्रणाली का उदय हुआ? ठीक है, तो वीडियो को पॉज कर आंसर देने का प्रयास करें। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, फांसीवादी नाजीवादी शासन। क्वेश्चन ट्वेल्व कहता है द्वितीय महायुद्ध के बाद यूरोप में कौन सी संस्था का उदय आर्थिक दुष्प्रभावों को समाप्त करने के लिए हुआ? ठीक है, तो वीडियो को पॉज कर आंसर देने का प्रयास करें। आप जितना ही आंसर देंगे उतना ही आपका अभ्यास होगा। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यूरोपीय संघ, क्योंकि द्वितीय महायुद्ध के बाद यूरोप में यूरोपीय संघ संस्था का उदय आर्थिक दुष्प्रभावों को समाप्त करने के लिए हुआ। क्वेश्चन थर्टीन काफ़ी मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है सभी एग्जाम के लिए। कहता है गिरमिटिया मजदूर बिहार के किस क्षेत्र से भेजे जाते थे? ठीक है, तो वीडियो को पॉज कर अर्थात रोक कर आंसर देने का प्रयास करें। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, पश्चिमी क्षेत्र, जिसको बोलते हैं दक्षिण से पश्चिम, अर्थात गिरमिटिया मजदूर बिहार के पश्चिमी क्षेत्र अर्थात दक्षिण से पश्चिम क्षेत्र से भेजे जाते थे। क्वेश्चन फोर्टीन कहता है 1810 से 1880 ईस्वी तक लंदन की आबादी 10 लाख से बढ़कर कहाँ तक पहुंची? ठीक है, तो वीडियो को पॉज कर आंसर देने का प्रयास करें। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, 40 लाख, क्योंकि 1810 ईस्वी से 1880 ईस्वी तक लंदन की आबादी 10 लाख से बढ़कर 40 लाख हो गई थी। क्वेश्चन फिफ्टीन कहता है देशव्यापी हड़ताल कब आयोजित की गई? ठीक है, तो वीडियो को पॉज कर आंसर देने का प्रयास करें। आप जितना ही आंसर देंगे उतना ही आपका अभ्यास होगा और इस वीडियो को बार बार सुनने एवं देखने का प्रयास करें। तो देशव्यापी हड़ताल 6 अप्रैल 1919, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा आपका आंसर। मेरे प्यारे दोस्तों, मैं आप सभी के लिए इतना परिश्रम कर रहा हूं तो मेरे लिए एक लाइक और सब्सक्राइब तो बनता है। क्वेश्चन सिक्सटीन काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है सभी एग्जाम के लिए। कहता है महात्मा गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से भारत किस महीने में लौटे थे? ठीक है, तो वीडियो को पॉज कर आंसर देने का प्रयास करें। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, जनवरी, क्योंकि महात्मा गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से 1915 में जनवरी में ही लौटे।
आइए अब हम प्रश्न नंबर सोलह को देखते हैं। कहता है वास्को डिगामा भारत कब आया? ठीक है, तो वीडियो को पॉज कर आंसर देने का प्रयास करें। मैं बार बार कर रहा हूँ, आप जितना ही आंसर देंगे उतना ही आपका अभ्यास होगा। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, चौदह सौ अंठानवे ईस्वी, क्योंकि वास्को डिगामा भारत चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में ही आया था। मैं आपको यह भी बता दूं कि वास्को डी गामा भारत कालीकट में आया और राजा जमेरिन से मिला था।
क्वेश्चन सेवेंटीन कहता है खूनी रविवार कब हुआ, ठीक है। तो वीडियो को पॉज कर आंसर देने का प्रयास करें, आप जितना ही आंसर देंगे उतना ही आपका अभ्यास होगा, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी 22 जनवरी 1905, क्योंकि खूनी रविवार 22 जनवरी 1905 को ही हुआ था। यह भी जानकारी ले लीजिए कि रूस के शासक जार निकोलस द्वितीय द्वारा ही निहत्थे लोगों पर गोलियां चलवाई गई थी। जिस दिन यह घटना हुई थी उस दिन रविवार का दिन था, इसलिए इसे खूनी रविवार कहा जाता है। क्वेश्चन 18 कहता है काबूर की मृत्यु कब हुई, ठीक है। तो वीडियो को पॉज कर आंसर देने का प्रयास करें। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी अठारह सौ बासठ। क्वेश्चन 19 कहता है यंग यूरोप नामक संस्था का गठन कब हुआ, ठीक है। तो वीडियो को पॉज कर आंसर देने का प्रयास करें। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए अठारह सौ चौंतीस, क्योंकि यंग यूरोप नामक संस्था का गठन अठारह सौ चौंतीस ईस्वी में ही हुआ था।
को यह भी
बता दूं कि यंग यूरोप नामक संस्था का गठन मेजनी ने किया था। क्वेश्चन 20 काफी मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, कहता है छापा खाना का आविष्कार कहाँ हुआ, ठीक है। तो आपके पास फोर विकल्प है, वीडियो को पॉज कर आंसर देने का प्रयास करें अपने कमेंट बॉक्स में। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी जर्मनी, क्योंकि छापा खाना का आविष्कार जर्मनी में ही हुआ था। आप यह भी जानकारी ले लीजिए कि छापा खाना का आविष्कार जॉन गुटेनबर्ग ने किया था, ठीक है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज का वीडियो आपको कैसा लग रहा है अपने कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें, ठीक है। तो यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब अवश्य करें और, और यह वीडियो अपने दोस्तों के पास अवश्य शेयर करें। आप सब अपने एग्जाम की तैयारी करते रहें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक।